चीन के स्मार्टफोन निर्माता कंपनी साउमी ने उम्मित के मताबिक अपने S-series का पहला स्मार्टफोन Redmi S2 लॉंच कर दिया है। चीन में लॉंच किये गए स्मार्टफोन में 5.99 इंच की स्क्रीन और 18-29 आस्पेटर इसको के साथ स्क्रीन लेस है। 16 मेगा पिसल का सेलफी केमरा जिसी खास जाते है। इस साल के सुरुवात में केज एड्मी सीरी स्मार्टफोन को लॉंच करने के बाद कंपनी ने हाल में ही मिर्टवेंच का MI6X भी लॉंच किया था। चीनी मार्केट में Redmi S2 की सेल 17 मैज से सुरू होगी इसे बेस्ट सेलफी केमरा फोन भी कहा जा रहा है। आईए जानते इस फोन के बारे में तो साउमे Redmi S2 का एक बजेट डिवाइस है। इसे खास तोरपा चीनी और भारतिय बजार को ध्यान में रख कर बना गया है। स्मार्टफोन के खास फीचर के अगर बात की जा तो ये Android Oreo-based MIUI 9 से लेस है। साउमे Redmi S2 में 5.99 inch की HD display दी गई है जो की 18 x 9 aspect ratio के साथ आती है। जिसका resolution 1440 x 720 pixel है। इसमें dual rear camera setup है जो की portrait mode और boke effect के लिए काम में आएगा। और back में rear mounted fingerprint sensor है। handset में हुक्ता को Qualcomm Snapdragon 625 processor दिया गया है। जिसकी clock speed 2 GHz होगी। RAM और storage की अगर बात की जा तो 3 GB RAM और 32 GB storage, और 4 GB RAM और 64 GB storage के साथ ये 2 variant में launch किया गया है। इसकी storage समता को भी बढ़ा जा सकता है। इसके लिए इसमें dedicated microSD card slot भी दिया गया है। जिसे 256 GB तक expand किया जा सकता है। Redmi S2 के camera की बात करें। तो इसकी जो main highlight है वो इसका camera ही है। camera 12 MP का है और secondary camera 5 MP का है। कमनी का दावा है कि ये Redmi का अब तक का सबसे सांदार selfie camera वाला phone है। Xiaomi Redmi S2 में 16 MP का front camera है जिसमें artificial intelligence पर आधारी beauty mode दिया गया है। phone में electronic image, stabilization, EIS और portrait mode जैसे feature भी दिये गए है। यही नहीं, security के लिए इस phone में finger pin sensor भी दिया हुआ है। यह phone के पिछले हिस्से में camera के ठीक नीचे मौझूद है। इसके लावा hands on में face unlock की सुविदा भी है, connectivity option के लिए 4G warranty है, Wi-Fi है, Bluetooth 4.2 है और eGPS जैसे feature मौझूद है। बात करें Redmi के smartphone S2 के किम्मत के बारे में, Redmi S2 के 3GB RAM और 32GB storage वाले वेरियन्ड की किम्मत है, double nine चीनी yuan, यानि इस अगर भारत यह रूपीस में convert किया जाये, तो करीबन 10,600 इस वेरियन्ड की किम्मत होती है। तो वहीं 4GB RAM O60, 4GB storage वाले वेरियन्ड के किम्मत 12,991 चीनी yuan, यानि की तगरीबन 13,700 रूपे इंडियन रूपीस में अगर convert किये जाये तो होती है। एडवाज चिन में 3 color option में available है, grey, rose gold और gold, जहां तक भारत में इसकी किम्मत की बात की जाये। तो साउमीन अबे तक इस बात का खुलासान नहीं किया है, कि जो device भारत में कब launch करेगा और उसकी price जो क्या होगी। लेकिन भारत में अभी जग यह phone launch नहीं किया है, अब सिफ यह चीनी market में लाँच किया है। इस बात का अनुमान लगाया जा सकता है कि अगर यह device जो है Redmi S2 भारत में launch होता है। तो इसके पहला वेरियंट जो की 3GB RAM और 32GB storage जो वेरियंट है उसके कीमत 11,999 यानि करीबन 12,000 रुपे हो सकती है। जबकि दूसरा वेरियंट जो है 4GB RAM और 64GB storage इस वेरियंट की किमत का अंदाज लगा जाए तो 14,999 रुपे यानि करीबन 15,000 रुपे हो सकती है। तो दोस्तों अगर आपको इवीडियो पसंद आया हो तो प्लीस लाइक करें, कमेंड करें और शेयर करें और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कया तो सब्सक्राइब कर लो जो में इसी वीडियो बनाएके अपलोड करता रहता हूँ।